हिंदू धर्म में वास्तु दोष के बारे में कई बातें बताई गई हैं। माना जाता है कि वास्तु दोष लगने से व्यक्ति के अच्छे खासे जीवन में उतार चढ़ाव आने लगते हैं और उनकी आर्थिक स्थिति बिगड़ने लगती है। ऐसा व्यक्ति अपने काम में सफलता नहीं पाता और जीवन में कोई न कोई मुसीबत लगी रहती है। वास्तु दोष के कारण आमदनी कम और खर्च अधिक होने लगता है। वहीं परिवार के सदस्यों के बीच अनबन होने लगती है। अगर आप भी वास्तु दोष के कारण अपने जीवन से परेशान हो गए हैं तो नारियल के इस्तेमाल से आप वास्तु दोष से निजात पा सकते हैं। नारियल का उपाय आपकी आर्थिक स्थिति को अच्छा करता है। वास्तु दोष से बचने के उपाय बता दें कि सनातन धर्म में नारियल को काफी शुभ माना जाता है। हर शुभ काम से पहले नारियल फोड़कर श्री गणेश किया जाता है। वहीं कलश पूजा में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बता दें कि नारियल मां लक्ष्मी को अति प्रिय है, इसलिए आप शुक्रवार के दिन मां लक्ष्मी के सामने नारियल अर्पित करें। ऐसा करने से जल्द ही आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होगा। अगर आप आर्थिक तंगी से परेशान हो गए हैं और इस समस्या से निजात पाना चाहते हैं तो शुक्रवार के दिन जटा वाला नारियल ले लें। अब मां लक्ष्मी को मंदिर जाकर उन्हें जटा वाला नारियल, सफेद मिठाई, दही, एक कमल का फूल और सफेद वस्त्र अर्पित करें। इसके बाद नारियल को लाल कपड़े में बांधकर घर में ऐसे स्थान पर रखें जहां पर किसी अन्य व्यक्ति की नजर ना पड़े। इस उपाय को करने से जल्द ही आपको आर्थिक समस्या से निजात मिलेगा। अगर आपका काम भी बनते बनते बिगड़ जाता है तो एक नारियल आपके तरक्की के मार्ग खोल सकता है। सबसे पहले एक नारियल पर काजल से टीका लगाएं, फिर इसे घुमाकर किसी बहती हुई नदी में प्रवाहित कर दें। इस उपाय को करने से बुरी नजर और बुरी बला टल जाती है। आर्थिक तंगी से परेशान व्यक्ति को मंगलवार के दिन यह उपाय करना चाहिए। सबसे पहले एक जटा वाला नारियल ले लें। अब इसमें चमेली का तेल लगा दें। वहीं नारियल पर सिंदूर से स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं। अब इस नारियल को हनुमान जी के मंदिर जाकर उनके चरणों में अर्पित कर दें। इस उपाय को सात मंगलवार करें। ऐसा करने से आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार आएगा।